बताओंगी और दिवाली की पूजा में क्या-क्या सामगरी लगेगी उसका वीडियो अल्रेडी मेरी चैनल पर है तो अब पूजा विदी से शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम पानी में थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाके इससे हम वहाँ जहां पूजा करने वाले हैं वहाँ पोचा लगाएंगे क्योंकि नमक से सफाई करने से सारी नेकिटिव एनरजी तूर हो जाती है और फिर हम गंगा जल्बी छिरक देंगे थोड़ा सा अगर आपक लक्ष्मी और भगवान विश्नु की फोटो हमने रख लिए है आपके पास मूर्ती हो तो मूर्ती रखें फोटो हो तो फोटो रखें फिर हम चावल पर गंपती जी लक्ष्मी जी और सरस्वती जी बिठाएंगे तो हम तो पहले ही कुमकुम चंदन हर्दी जो भी लगाना होता है लगा लेते हैं क्योंकि फिर वहां पे भगवान को बठाके लगाते हैं तो गिडने का डर होता है मूर्ती का सबसे पहले तो हम इस करेंगे उस के बात साधा जल और अब हमें कलश में थोड़ी सी दुर्वा हल्दीकी गांट एक कोड़ी एक रुपए का सिक्का और चावल डालने है हल्दी की गाट ना हो तो आप उसकी जगा पर हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं फिर पांच राम के पत्ते लिए हैं आप पांच के पत्ते या शोक के पत्ते भी ले सकते हैं उन पे भी चंदन रोरी लगा लिया है और उन पे नारियल हमने कपड़े में बांद के रख लिया है यार रहे नारियल का मुख आपकी तरफ होना चाहिए फिर हम आज तो साधे चावलों से मैंने अश्टदर कमल बनाया है पर कलर चावलों से कैसे बनाना है उसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा थोड़ा डिजाइन वाला अगर आप बनाना चाहते हो अब नवग्रह के लिए या तो आप ऐसी फोटो ले सकते हैं या हमने दस रुपे में बाजार में बनवाई थी या फिर चावल से ऐसे बनाके उन पे सुपारी भी बैठा सकते हैं बट हम सुपारी नहीं बैठाते हैं और यहां हमने शोड़श मातरी का भी बना लिए और नवग्रह भी बना लिए हैं अब हमने जो आठ कुलहर ली थी उसमें हमने अश्ट धाने भर लिया और जिसमें धनिया था उसके उपर हमने चांदी और सोने का समान भी रख लिया है अगर आप इतना सा नहीं रखना चाते हैं जादा रखना चाते हैं तो आप एक जोलरी बॉक्स में करके उसे रख सकते हैं फिर हम भगवान को कुमकुम का टीका लगाएंगे चंदन का हलदी का सबका टीका लगाएंगे बढ़वान विश्नु को भी और लक्ष्मी जी को भी ये देखिए फिर हम गनपती जी को जनेओ पहनाएंगे विश्नु जी को जनेओ पहनाएंगे और सभी भगवानों को मोली पहनाएंगे यह देखिए अब हम नवग्रह की पूजा कर रहे हैं तो सबसे पहले चंदन रोली चढ़ाएंगे फिर उनको मोली चढ़ाएंगे अब शोड़श मातरिका पर हम हल्दी कुमकुम और मोली चढ़ाएंगे गनपती जी को दुर्वा चढ़ाएंगे सबी देवी देवताओं को इतरे लगाएंगे अगर ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं फिर हमने लक्ष्मी माता को पाँच कौड़ी और पाँच कमल घटे और उसे के साथ सब ग्यारा गोमती चक्र चढ़ाएं आपके पास जितने हो आप उतने चढ़ाएं और अगर ना हो तो स्किप कर सकते हैं फिर हमने फूल चढ़ाएं अब नवग्रह पर हमें एक पान, सुपारी, लॉंग, इलाइची का प्रशाद चढ़ाएंगे और शोडश मातरिका पे एक पान, इलाइची और लॉंग का प्रशाद चढ़ाएंगे उसे के साथ साथ फूल चढ़ाएंगे और ये देखिए हम सोने चांदी के समान की भी पूजा करेंगे फिर हमने मातर के आगे अश्टदल कमल बनाया और उस पे हम हमारा घी का दीपक जलाएंगे फिर जो हम नई किताब खरीद के लाएंगे उस पे भी हम रोली कुम कुम चावल सब लगाएंगे अंदर एक स्वस्तिक बनाएंगे हल्डी डालेंगे चावल डालेंगे और अगर आपके पास पान का पत्ता भी है तो वो भी जरूर रखें इसे के साथ साथ पांच रोली की टिक्की दे देंगे और किताब बन करके उसे भी हम हमारे पूजन ग्रह में रखेंगे जहां पूजा कर रहें वहीं रखेंगे फिर हम सारी जगा मूँख चावल भी चढ़ाते हैं इसे हमारे आखा देना कहते हैं और इसे के साथ साथ ऐसे ही हमें खील भी चढ़ानी होती है फिर ये दे कि हमने छोटी से चक्की, ओखली, सिल्बटा, चूला और तुलसी कमला लिया है तो इनकी पूजा भी जरूर करनी चाहिए पुराने जमानों में तो असली होते थे जैसे सिल्बटा, चक्की तो असली की पूजा करते थे बट हम याँ छोटे से ये भी रख लेते हैं और असली वालों की पूजा कर लेते हैं फिर हम अब एकदम सामने पाट्टे के एक छोटा सा हल्डी से कुमकुम का स्वस्तिक बनाएंगे हल्डी कुमकुम से, उस पे भी चावल चढ़ाएंगे और उस पे हम हमारा बड़ा वाला दीपक रखेंगे, उसकी भी पूजा करेंगे जो सारे हम बाद में दीपक जलाते हैं, 11, 21, 31 जितने भी जलाते हैं उनकी पूजा कैसे करनी है, अच्छे से और उन्हें कहां कहां रखना है, किस-किस के नाम के निकालने है वो हम एकदम सेपरेट वीडियो में आपको अच्छे से सिखा देंगे फिर हम दक्षिना भी चढ़ाएंगे ये देखें जो ये दिये हैं, ये हमें इनका पूजन करना होता है, उसका वीडियो मेरे चैनल पर आपको मिल जाएगा फिर हम प्रशाद चढ़ाएंगे, जितना भी आपने बनाया हो, बजार से लाया हुआ भी जैसे हमने खीर बनाई है, हलवा बनाएं, जो भी बनाएंगे उसे आप चढ़ाएं जो घर का खाना बनाएंगे जैसे हमारे माता को दालचावल का भोग लगता है तो हम दालचवल का भोग भी लगाते हैं जितना भी पूरी सबजी जो भी बनाते हैं उसका भोग भी लगाएं इसी के साथ साथ आप माता को फूल माला अगर आपके पास हो तो वो भी जरूर चढ़ाएं फूलों के साथ और अगर आपके पास ऐसा यंत्र हो तो वो यंत्र भी अपनी पूजा में जरूर रखे और इसे के साथ साथ हम जाडू जो धंतेरे उस पर खरीद के लाते हैं उस जाडू की पूजा भी हमें अवश्य करनी चाहिए तो यही थी सारी दिवाली की पूजा विधी की कैसे हमें पूजा करनी है रात के समय की तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगाओ तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना और इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करना बिलकुल ना भूले